तो गाइस आप लोग देख सकते हो मुझे ये वाले फार्म से ना एट WITHER SKELETON का स्कल मिल चुका है इतने इजीली भाई, क्या ही बताऊँ ये। वेलकम बैक गाइस हमारे माइनक्राफ्ट के एक नए एपिसोड में। तो बहुत टाइम से ना मुझे कुछ कमेंट आ रहे थे कि भाई आप वेदर बॉस का है ना जो हेड होता है उसका फार्म बना दो नेदर के अंदर। जैसे कि आपको पता होगा WITHER SKELETON को हम बार बार मारते हैं यहाँ वहाँ घूम के, तो उससे अच्छा एक फार्म बना लो जिससे ना हमको अनलिमिटेड सप्लाई मिल जाएगा उसके हेड का, जो कि काफ़ी रेयर होता है, बट अनलिमिटेड सप्लाई मिल जाएगा ना तो मैं वेदर किलर बना के जितने चाहिए उतने ना नेदर स्टार लेके बीकन बना सकता हूँ। और, और मुझे ना एक वेदर रोज का फार्म भी बनाना है, जिसके लिए मुझे ना वेदर का हेड बहुत सारा चाहिए, क्योंकि पता है वेदर रोज से ना हम वो बना सकते हैं, अपना गास्ट का फार्म बना सकते हैं, उसके बाद पॉक चॉप का भी फार्म बना सकते हैं नेदर के अंदर, तो उसका बहुत ज़्यादा यूज़ होता है नेदर के अंदर। तो मैं सोचा कि चलो एक फार्म बना ही देते हैं, क्या फ़र्क पड़ता है, ज़्यादा नहीं मतलब थोड़ा बहुत टाइम लगेगा, क्योंकि ये है ना बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग वाले फार्म है। यहाँ पे हमको पूरा स्लैब लगाना पड़ता है, उसके बाद हमको बहुत सारा एक एरिया ढूंढना पड़ता है जहाँ पे स्पॉन होता है, मतलब बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। लेकिन अगर मैं ऐसा ही करूँगा तो भाई कभी नहीं बना पाऊँगा, इसलिए ना ज़्यादा नहीं सोचता, चुपचाप से बनाने लगता हूँ। तो वही आज हम बनाने वाले अपना है ना एक WITHER SKELETON का जो हेड होता है उसका फार्म बनाने वाले नेदर के अंदर जाके। उस बेडरॉक एडिशन में ना थोड़ा सा डिफरेंट बनता है, जावा में बहुत ज़्यादा इजीली बन जाता है, बट बेडरॉक एडिशन में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है और थोड़ा मुश्किल होता है। तो चलिए ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करते, सबसे पहले मैं आपको शाउट आउट देता हूँ और ये फार्म बनाने के लिए एकदम नेदर में चलते हैं और फटाफट से ये फार्म बनाते हैं। ओके, तो मैं यहाँ से साइन बोर्ड बना लेता हूँ, तीन साइन बोर्ड मैंने बना लिया। और है ना मैं आपको दिखाता हूँ मैंने है ना क्या क्या सामान कलेक्ट किए। तो यहाँ पे ना बहुत सारे ग्लासेस की हमको जरूरत पड़ती है ना, तो मैंने देख सकते हो इसके अंदर बहुत सारे ग्लासेस मेल्ट होने के लिए लगाए। जितना भी मैं डुप्लीकेटर से लेके आया था ना डुप्लीकेट करके लगा दिया, यहाँ पे थोड़ा सा बचा है तो वो सब मैं बाद में देख लूँगा। तो उसके लिए मुझे और भी सामान चाहिए होता है, सिर्फ ग्लासेस की जरूरत नहीं पड़ता, मुझे बहुत सारे ना स्लैब चाहिए होंगे ताकि ना मैं वहाँ पर स्पॉन को बंद कर सकूँ, क्योंकि जब मैं सारा स्पॉन बंद कर दूँगा WITHER SKELETON का तो सिर्फ मेरे ही फार्म में स्पॉन होंगे और कहीं स्पॉन नहीं होंगे, वरना है ना मुझे बहुत ज़्यादा कम मिलेगा। तो अभी देखते हैं मैं कहाँ पर शाउट आउट लगाऊँ। तो चलिए सबसे पहला शाउट आउट यहाँ पे लगने वाला है। और देख तो आज का हमारा पहला शाउट आउट जाता है केवल पटेल को। तो इन्होंने लिखा है ब्रो शाउट आउट दे दो, और इन्होंने हमारे चैनल का मेंबरशिप भी ज्वाइन किया है। तो मेंबरशिप ज्वाइन करने के लिए थैंक यू. अगर आपको करना है तो आप भी कर सकते हो। तो आपको शाउट आउट मिल चुका है, आपने कहा था। तो अभी सेकंड शाउट आउट की ओर बढ़ते हैं। तो आज का हमारा दूसरा शाउट आउट जाता है कुंदन गेमर को। तो इन्होंने लिखा है कि भाई चैनल को प्रमोट कर दो। तो गाइज आज है ना मैं एक चैनल को प्रमोट करने वाला हूँ अपने सेकंड चैनल में, तो जो लेटेस्ट वीडियो है ना वहाँ पे जाके आप कमेंट कर दो। आज शाम को है ना चार बजे के आसपास है ना मैं एक चैनल को प्रमोट करूँगा, तो अगर आपका भी प्रमोट करवाना है तो वहाँ पर ना फटाफट से कमेंट कर दो, क्योंकि आपका भी पिक हो सकता है। तो चलिए अभी थर्ड शाउट आउट की ओर बढ़ते हैं। तो आज का हमारा तीसरा शाउट आउट जाता है कॉस्मिक फील्ड गेमिंग को। तो इनका कमेंट है भाई मुझे बताओ आपने है ना चैनल कैसे ग्रो किया, मैंने 45 से ज़्यादा वीडियोस डाल दिए, मेरा चैनल ग्रो नहीं हो रहा है। तो सेकंड चैनल पे है ना मैं इसी से रिलेटेड टिप्स देता हूँ कि आप अपने चैनल को कैसे ग्रो कर सकते हो, तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हो, उसमें वीडियो देख सकते हो, तो आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि आप कैसे चैनल को ग्रो कर सकते हो। तो चलिए गाइस आज का शाउट आउट यहाँ पे कंप्लीट होता है। अभी ना हम सीधे नेदर के अंदर चलते हैं वो फार्म बनाने। उससे पहले ना मुझे बहुत सारे ना कबलस्टोन, सॉरी कबलस्टोन क्या, बहुत सारे स्लैब मुझे कलेक्ट करना पड़ेगा, कोई भी स्लैब चलेगा, भले कबलस्टोन का या लकड़ी का है। तो मैं फटाफट यहाँ से ना कबलस्टोन कलेक्ट कर लेता हूँ या फिर नॉर्मल स्टोन ही कलेक्ट कर लेता हूँ।
तो गाइस मैं ना सारा का सारा सामान कलेक्ट करके आ चुका हूँ। अभी ना मैं इसके अंदर रख दूंगा ताकि ना मैं आराम से ले जा सकूँ। और मुझे ना बहुत सारे फायर रेजिस्टेंट के पोर्शन चाहिए, क्या पता अगर मैं वहाँ पे लावा में गिर गया अपना काम करते हुए तो गड़बड़ होगा। लेकिन सबसे पहले ना मुझे यहाँ पे ना ये वाले ब्लॉक्स बना लेने अपने स्टोन ब्रिक, ये ज़्यादा सही लगता है। वैसे कोई भी लगाओ कोई फ़र्क नहीं पड़ता, सिर्फ हमको स्लैब ही लगाना है, लेकिन मुझे ना ये ब्लॉक थोड़ा सही लगता है इसलिए ना मैं ये बना रहा हूँ। तो अभी ना मुझे इस सबको है ना पूरा का पूरा लेके चलना है मेरे को। और मुझे ना बहुत सारे ना ग्लास के प्लेन्स भी चाहिए हो गए, क्योंकि है ना उसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, उसके बिना तो फार्म बन ही नहीं सकता। तो अभी ना मुझे ग्लास के प्लेन बहुत सारे बनाने हैं, तो सारे के सारे मेरे ख्याल से ना यहाँ पे स्मेल्ट हो गए बहुत सही। तो अभी ना मुझे पोशन भी लेना पड़ेगा, क्योंकि बिना पोशन का तो काम होगा नहीं, बहुत ज़्यादा रिस्क है नेदर के अंदर। तो पहले ना सारे के सारे मैं ये इसको कलेक्ट कर लेता हूँ। तो गाइस मैंने ऑलमोस्ट सारा का सारा सामान कलेक्ट कर लिया, मेरे को लकड़ियों की भी जरूरत थी वो भी कर ली, स्कैफोल्डिंग भी कलेक्ट कर लिया। अभी मुझे लगता नहीं मुझे किसी और चीज़ों की ज़रूरत है, तो एक काम करता हूँ फाइनली मैं इसको कलेक्ट करता हूँ। और एक मिनट, मैंने है ना अपना एंडर चेस्ट कहाँ पर रखा है मेरे को कोई आइडिया नहीं है, शायद से ना मैंने उसको तोड़, ओके हाँ मैं अपने एंडर चेस्ट को वहाँ पे लेके चला गया था यार, जहाँ पे वो मेरे है ना ज़ॉम्बी विलेजर है वहाँ पे लेके चला गया था। तो मुझे ना एक नया एंडर चेस्ट तो बना नहीं सकता, मेरे पास अभी एंडर पर्ल नहीं है, एक्चुअली एंडर पर्ल नहीं है तो मैं आई ऑफ एंडर बना नहीं सकता, ऑब्सीडियन तो भर भर के। तो एक काम करता हूँ यहाँ का ही लेके चलता हूँ। एक मिनट मैं ट्रेड भी कर सकता हूँ ना अपने इन विलेजर से, तो फटाफट से दो बना लेता हूँ, क्योंकि बिना एंडर चेस्ट के तो भाई काम नहीं होगा। उसके अंदर है ना मेरा बहुत ज़्यादा सामान पड़ा है। उसका आई ऑफ एंडर बनाता हूँ और उसके बाद है ना दो एंडर चेस्ट बना लेता हूँ, और दोनों के दोनों एंडर चेस्ट को है ना, सॉरी एक को यहाँ पे रख के जाऊँगा क्योंकि यहाँ पे भी जरूरत पड़ता है, और एक को लेके जाऊँगा। तो अभी देखने तो अभी है ना मुझे थोड़े बहुत फायर रेजिस्टेंट के पोर्शन की जरूरत है, तो एक मेरे पास एंडर चेस्ट के अंदर है तो है ना, बाकी तो मैंने है ना अपने माइंड में रखा है, दो रखा है शायद से, तो वहाँ से मैं ले लूँगा। तो अभी है ना इसको रख देता हूँ सेफ्टी के लिए। तो ये फार्म बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला है, मेरा हालत ख़राब हो जाएगा अभी। एक मिनट, मैंने है ना शायद से मेरे को थोड़े और रॉकेट लेने चाहिए, बट कोई बात नहीं, रॉकेट का वैसे नेदर में ज़्यादा यूज़ होता नहीं है। तो अभी मैं फटाफट यहाँ से नेदर में चल लेता हूँ, पहले खाना खा लेता हूँ। खाना किधर है यार मेरा? तो फाइनली मैं नेदर में तो आ चुका हूँ। अभी है ना मुझे वहाँ पे मेरे माइंड से ना मुझे पहले दो फायर रेजिस्टेंट के पोर्शन निकाल के लाने पड़ेंगे, क्योंकि मुझे उसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। उससे ना मैं सेफ रहूँगा, ब्लेजेस है ना मुझे मारेंगे नहीं, तो उसकी मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो गाइस फाइनली मैं यहाँ पे अंदर आ चुका हूँ। यहाँ पे मुझे ये दिख रहा है एक हट, ओके देख सकते हो क्या लक है मेरा, मैंने एक ही बार में मैंने यहाँ पे ना WITHER SKELETON का है ना हेड कलेक्ट कर लिया। कुछ ज़्यादा अमेजिंग नहीं है, मतलब इतना टाइम लगता है। मैंने ये दूसरे को ही मारा था, एक बाहर था उसी को मारा और एक अभी अभी को मारा और मुझे एक मिल भी गया। अभी ऐसा लक चले तो फार्म की जरूरत ही क्या है, बट कोई बात नहीं, मैं फार्म बनाने वाला हूँ। तो अभी ना मैं ऐसी जगह पे बनाने वाला हूँ जहाँ पे ना बहुत ज़्यादा ये मॉब स्पॉन होते हैं। यहाँ पे तो बहुत कम स्पॉन होते हैं, मुश्किल से एक या दो होते हैं। मैं ऐसी जगह पे ये बनाने वाला हूँ जहाँ पे कुछ ज़्यादा ही स्पॉन होते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे ना नीचे उतर लेता हूँ। लास्ट टाइम मैं जहाँ पे गया था ना वहाँ पे बहुत स्पॉन हो रहे थे, तो इस बार भी मैं वहीं पे जाने वाला हूँ और वहीं पे जाके बनाने वाला हूँ। तो फटाफट वहाँ पे निकल लेता हूँ मैं, है ना। मैं वहाँ पे जाने वाला हूँ। लास्ट टाइम मैंने वहाँ पे बहुत सारे कलेक्ट किए थे और वहाँ पे बहुत भर भर के स्पॉन हो रहे थे, तो वो एक परफेक्ट जगह है क्योंकि आ, मतलब जहाँ पे ज़्यादा स्पॉन होते हैं वहाँ पे फार्म बनाना काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहता है, उससे मेरे को ज़्यादा मिलने का चांसेस है। तो फटाफट मैं चलता हूँ और देखता हूँ वहाँ पे कोई है तो उनको मैं मारता हूँ और फटाफट से फार्म को स्टार्ट कर देता हूँ। और देखता हूँ यहाँ पे कोई नहीं है। और ये साइड देख सकते हो यहाँ पे मॉब स्पॉन हुए रहते, यहाँ पे बहुत सारे स्पॉन पॉइंट है उनके। तो देखता हूँ यहाँ पे कोई वो, एक मिनट है, यहाँ पे मुझे कोई भी WITHER SKELETON तो नहीं दिख रहा है। और एक दिख रहा है, दो देख रहे, देख सकते हो।
इसीलिए मैं यहाँ पे फार्म बनाने वाला हूँ, क्योंकि ना यहाँ पे दिखते हैं। ओके इनको भी मार दिया और पहले इसको ठिकाने लगाता हूँ। तो फाइनली है ना मैंने इसको मार दिया और WITHER SKELETON का इफेक्ट है जल्दी चला जाए तो सही है। तो अभी ना मेरे को कुछ नहीं करना, यहाँ पे फार्म बनाना स्टार्ट करना है। तो उसके लिए ना मुझे अपना एंडर चेस्ट चाहिए, उसके अंदर से सामान निकालना है, अपने ना प्लेन्स बना देने, ग्लास प्लेन। तो यहाँ पे ना जितने भी बनते सबके सब बना लेता हूँ। इसको मुझे लगाना है क्योंकि ग्लास प्लेन में ना अपने मॉब स्पॉन होते हैं ना, तो एक जगह पे फंस जाते हैं तो हमको उनका स्पॉन पॉइंट पता चल जाता है। तो इसको फटाफट हटा देते और इसके इसको भी हटा ही लेते, बाद में देख लेंगे जो भी देखना है। तो इसको ले लेते और इसको भी ले ही लेते। फटाफट आ जाओ मेरी इन्वेंट्री में। और ओके इन्वेंट्री में जगह नहीं है तो इनको ना हटा देते यार, ये पता नहीं इन्वेंट्री में आ कहाँ से जाते हैं। फाइनली अपना काम देख सकते हो वहाँ पे दो और स्पॉन हो गई, इसलिए मैं यहाँ पे बनाने वाला हूँ क्योंकि ये स्पॉन पॉइंट काफ़ी मस्त है। और यहाँ पे कुछ मिला नहीं मिला, और यहाँ पे एक और दिख रहा है, इसको भी फटाफट लूर करके लाके मारते हैं। अरे मैं ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करता, मैं यहाँ से स्टार्ट कर देता। तो मुझे ना ग्लासेस को कुछ इस तरीके से लगाना है ताकि जो भी मॉब स्पॉन हो इसके अंदर फंस जाए और मुझे ना उनका स्पॉन पॉइंट पता चले कि कौन से ब्लॉक पे स्पॉन होते, फिर मैं वहाँ पे अपना फार्म बनाऊंगा। ओके देख सकते हो कोई बंदा मुझे मार रहा है, इसको तो मैं बाद में देख लूँगा। मुझे ना पहले ये कंप्लीट करना है। एक मिनट, मैंने elytra पहना है ना तो मुझे elytra हटाना पड़ेगा क्योंकि उससे मेरे को ज़्यादा डैमेज हो रहा है। मेरे को अपना आर्मर पहनना पड़ेगा ताकि मैं सेफ रहूँ। तो ओके ये है ना ब्लेज मेरा दिमाग खराब कर रहा है, लेकिन मुझे ये ब्लेज को इग्नोर करना है, मुझे अपने फार्म के ऊपर ध्यान देना है। एक काम करता हूँ मैं ना फायर रेजिस्टेंट का एक पोशन पी के ही रखता हूँ क्योंकि उससे थोड़ी बहुत सेफ्टी मिलेगी मेरे को, वरना है ना ये मुझे बहुत ज़्यादा परेशान करने वाले। तो फटाफट से मैंने पी लिया और अपने ना काम को स्टार्ट करते। तो मुझे ना ये पूरा का पूरा है ना वहाँ एंड तक करना है जिसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, बट कोई बात नहीं, इससे हमको फ़ायदा भी बहुत मिलेगा। अनलिमिटेड कोल्ड भी मिलेगा, बोन भी मिलेगा, ऊपर से स्वॉर्ड तो मिलता ही है स्टोन का, तो वो सब तो नहीं, मेरे को नहीं चाहिए। और देखता कोई मॉब आ रहा है तो पहले है ना मुझे इनको मारना भी पड़ेगा यार।
Few inches later.
तो गाइज आप लोग देख सकते हो मैंने ना यहाँ तक कवर कर दिया और मेरे को ना एक और WITHER SKELETON का हेड मिल गया। पता नहीं मेरा लक कितना अच्छा कैसे आज आज और देख सकते हो यहाँ पे भी एक आया है। तो आज है ना मैं यहाँ पे WITHER SKELETON का हेड का फार्म बनाने आया हूँ और मुझे दो WITHER SKELETON का हेड ऐसे ही मिल गया, मतलब कुछ किया नहीं, बस मैंने नॉर्मली मारा और मुझे मिल गया। इसमें ना मेरा है ना लूटिंग थ्री है शायद इसीलिए, बट फिलहाल आज काफ़ी सही लक है, सही है। तो जैसा मैंने ना यहाँ पे ये ग्लासेस लगाया ना, देख सकते हो वहाँ पे कुछ मॉब स्पॉन हुए तो वो उनके स्पॉन पॉइंट है, इससे ना हमको स्पॉन पॉइंट पता चलता है और वहीं पर हम फार्म बनाते हैं। तो अभी ना यहाँ पे बारी है, तो यहाँ पे भी मैं स्पॉन पॉइंट को पता करने वाला हूँ। तो जो जो स्पॉन पॉइंट है ना उसको छोड़ के बाकी सारे एरिया को हमको बंद कर देना है। तो यहाँ पे फटाफट इसको पता करते हैं और मुझे ना पता होना चाहिए कौन सी जगह पे स्पॉन हो रहे हैं, उसके हिसाब से ही ना मेरा फार्म वर्क करेगा। तो फटाफट मैं इसको भी कवर कर देता हूँ कुछ इस तरीके से।
Six and a half hours later.
तो गाइस आप लोग देख सकते हो मैंने हर एक डायरेक्शन में ये लगा दिया है। तो अभी मुझे चेक करना है कि उनका स्पॉन पॉइंट कहाँ पे है। तो अभी ना मैं फटाफट यहाँ से देख सकते हो एक रास्ता बनाया चेक करने के लिए। तो अभी ना मैं यहाँ पे सीधे आगे तक आता हूँ और यहाँ पे देख सकते हो एक ब्लेज स्पॉन हुआ है, मतलब ये उसका एक स्पॉन पॉइंट है। तो मुझे एक स्पॉन पॉइंट मिल गया, यहीं पे ब्लेज स्पॉन होता है, हर एक मॉब यहीं पे स्पॉन होता है। और यहाँ पे भी मुझे एक और मिल चुका है इनका स्पॉन पॉइंट और इसमें कुछ हड्डियाँ भी स्पॉन है। तो फिलहाल मैं है ना इस हड्डियों को मार, ओके मैं मार ही नहीं सकता यार, यहाँ पे ग्लासेस लगाना इसीलिए। तो मुझे ना ये अपने एरो से ही मारना पड़ेगा। तो जितने भी WITHER SKELETON या फिर ब्लेज स्पॉन हो गए ना, सब इसके अंदर स्पॉन हो गए और मैं उनको आराम से मार सकता हूँ। तो मुझे ना इनका स्पॉन पॉइंट तो मिल गया, लेकिन मुझे ना और थोड़ा सा दूर जाना पड़ेगा पता करने के लिए बाकी सब, क्योंकि यहाँ पे ना सारे के सारे स्पॉन नहीं हो गए।
और मेरे को थोड़ा और दूर जाना है ताकि ना और यहाँ पे स्पॉन हो सके, क्योंकि मैं पास हूँ ना तो यहाँ पे मुझे बाकी सबका स्पॉन पॉइंट पता नहीं चल रहा है, सिर्फ दो ही स्पॉन पॉइंट से नहीं बन पाता ये फार्म। तो ये फार्म को बनाने के लिए मुझे कम से कम दस पंद्रह स्पॉन पॉइंट चाहिए। तो अभी ना मैं यहाँ से बहुत ज़्यादा दूर चला जाता हूँ, जब है ना सारे के सारे मॉब यहाँ पे स्पॉन हो गए ना तभी मुझे स्पॉन पॉइंट पता चलेगा। तो अभी ना मैं इस गास्ट को ठिकाने लगाता हूँ। ओके यार ये गास्ट तो बच गई, मेरा है ना पता नहीं गास्ट को एक भी निशाना नहीं लगता। तो अभी ना मैं यहाँ से बहुत ज़्यादा दूर चल लेता हूँ और जब सारे के सारे मॉब स्पॉन हो जाएंगे ना तब आके मैं स्पॉन पॉइंट को चेक करूँगा और उनका है ना मतलब कोऑर्डिनेट लिख लूँगा ताकि मैं बना सकूँ। तो थोड़ा और दूर चल लेता हूँ। ओके यहाँ पे स्पॉन हो गए, तो पहले इनको मारता हूँ, निकल लो यहाँ से। तो ओके देख सकते हो हमको तीसरा हेड भी मिल गया, मतलब इसको लक कहते हैं ना एकदम खतरनाक वाला। मुझे पहले थोड़ा सा दूर आने दो, मतलब तीन हेड तो मुझे ऐसे ही मिल गए, आप देख सकते हो। ओके कहाँ चला गया, एक मिनट डिस्पॉन तो नहीं हो गया ना, तो पहले इनको मारना पड़ेगा। हटो यार, हटो यार यहाँ से हटो। तो गाइस आप देख सकते हो ये नमूने ने ना मेरा हेड पहन लिया, तो मुझे ना इसको मार के हेड लेना पड़ेगा। लेकिन मैं इसको मारूंगा ना तो मेरे को है ना यहाँ के सारे के सारे मॉब मारने लगेंगे। तो मुझे ना यहाँ पे दूर आना है और पहले ना ये सारे के सारे मतलब इस बेकार के चीज़ों को फेंक देना है। अभी ना मुझे इस हेड को कलेक्ट करना है, तो फटाफट कलेक्ट करता हूँ। ओके गाइस जब तक है ना मुझे स्पॉन पॉइंट पता चलता है ना तब तक है ना मैं काम करता हूँ। क्राफ्टिंग टेबल से ना बहुत सारे स्लैब बना लेता हूँ और सारे का सारे यहाँ पे स्लैब लगा देता हूँ ताकि कोई और मॉब स्पॉन ना हो, क्योंकि स्लैब लगाना भी बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो यहाँ से ना मैं सारे का सारे ये लेके ना जितने भी स्लैब बनते हैं बना के लगा देता हूँ यहाँ पे। तो फटाफट सारे के सारे है ना ये ब्लॉक ले लेता हूँ। तो गाइस मैंने सारे के सारे स्लैब बना लिए जितने भी मुझे बनाने थे। अब है ना मुझे लगाना स्टार्ट करना है, तो पहले ना इन सब चीज़ों को मैं कलेक्ट कर लेता हूँ, उसके बाद अपना लगाना स्टार्ट करूँगा। तो है ना मुझे यहाँ से लगाना स्टार्ट करना है। ओके यहाँ पे कुछ मॉब भी स्पॉन हो रहे हैं तो उनको स्पॉन नहीं होने देना है। तो चलिए यहाँ से ना फटाफट मैं स्लैब लगाना स्टार्ट कर देता हूँ।
One eternity later.
तो गाइस आप लोग देख सकते हो मैंने यहाँ पे स्लैब लगा दिया। मैंने अभी तक सिर्फ एक ही लाइन को है ना स्लैब लगा के कंप्लीट किया है, अभी बहुत सारा बाकी है बट वो सब की जरूरत नहीं है। ये वाले फार्म में हमको सारे एरिया को कवर नहीं करना पड़ता है। तो अभी है ना देखते हैं कि हमको कहाँ कहाँ पे स्पॉन पॉइंट मिला है। तो यहाँ पे हमारा कोई स्पॉन पॉइंट दिख रहा है हमको, तो मेरे को ना एक स्पॉन पॉइंट यहाँ पे दिख रहा है, बहुत सही। तो अभी ना मेरे को सिंपली इसको मारना है और ये स्पॉन पॉइंट को हमारा कर लेना है। तो अभी ना मुझे क्या करना है, क्या बोलते हैं, ये एरिया को छोड़ के बाकी सारे को ना मुझे तोड़ देना है। तो फिलहाल मैं तोड़ देता हूँ ताकि मुझे पता चले कि हमारा स्पॉन पॉइंट कौन सा है, क्योंकि बार बार कोऑर्डिनेट लिखने नहीं बैठने वाला मैं, बहुत ज़्यादा बोरिंग होता है। तो ये हमारा स्पॉन पॉइंट है, तो इसको छोड़ के ना हमको बाकी सारे को है ना तोड़ देना है जिससे पता चले। तो देख सकते हो ये हमारा स्पॉन पॉइंट है और यहाँ पे ना मैं कुछ लगा देता हूँ जिससे हमको पता चले। तो काम करता हूँ नीचे ना मैं यहाँ पे स्लैब लगा देता हूँ ताकि हमको पता चले कि हमारा स्पॉन पॉइंट कहाँ पे है। तो अभी ना मुझे दूसरे स्पॉन पॉइंट भी ढूंढना है, तो जितने भी स्पॉन पॉइंट है ना सारे के सारे मुझे ढूंढ लेना है। तो यहाँ पे कोई स्पॉन पॉइंट दिखा है, तो यहाँ पे अभी तो फिलहाल कोई स्पॉन पॉइंट नहीं दिखा है। ये साइड देखते हैं तो यहाँ पे हमको एक स्पॉन पॉइंट दिख गया है। और ये बेवकूफ़ क्या कर रहे हैं यहाँ पे, निकल ले यहाँ से हट। तो यहाँ पे हमारा स्पॉन पॉइंट था। अरे यार ये उड़ गया, मुझे पता ही नहीं चलेगा आप कहाँ पे। तो पहले इसको मुझे मारना पड़ेगा। तो शायद से यहीं कहीं पे हमारा स्पॉन पॉइंट है, तो इन चारों में से कोई एक है मेरे ख्याल से। तो अभी ना बाद में इसको देख लेंगे, यहाँ पे तो मुझे पता नहीं चला, वो बेवकूफ़ उड़ गया ना तो मैं पता नहीं कर पाया। तो अभी है ना हमारा ये तीन डायरेक्शन हो चुका है, यहाँ पे हमको एक स्पॉन पॉइंट मिला है और ये साइड हमको देखना है कि हमारे कितने हैं। तो अभी चल के फटाफट सारे के सारे स्पॉन पॉइंट को है ना मैं मतलब ढूंढ लेता हूँ। उसके बाद है ना मुझे इन सबको तोड़ना भी तो है। तो देख सकते हो यहाँ पे मुझे एक WITHER SKELETON मिला है, मतलब ये हमारा एक स्पॉन पॉइंट है। तो यहाँ पे हमारे एक साथ दो दो स्पॉन पॉइंट है मेरे ख्याल से, तो देख लेता हूँ। तो यहाँ पे ओके दो दो नहीं, एक के अंदर ही दो दो स्पॉन हुए, चलो कोई बात नहीं। तो ये हमारा एक स्पॉन पॉइंट है जो हमको मिल चुका है। तो यहाँ पे तीन तीन WITHER SKELETON स्कल मतलब WITHER SKELETON स्पॉन हुए, ओके चार चार हुए, अब देख सकते हो। तो सबको मैं पहले मार देता हूँ, तो ये सारे के सारे मर गए। और ये हमारे ब्लेज ब्लेज को भी मार देता हूँ। और मुझे ना ये साइड के तोड़ देना है और ये हमारे स्पॉन पॉइंट को मतलब खोना नहीं है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको खो दिया ना तो फिर गड़बड़ हो सकता है। तो अभी है ना मैंने अच्छा कोऑर्डिनेट इसके लिख के गए, तो अभी ना मुझे इसको तोड़ देना है सबको, ये हमारा स्पॉन पॉइंट है। और बाकी एरिया को मुझे कवर कर देना है, सिर्फ यहाँ पे कवर नहीं करना है ताकि मॉब यहाँ पे स्पॉन हो। और नीचे WITHER SKELETON का हेड दिख रहा है क्या? ओके शायद से इतना अच्छा भी लक नहीं हमारा। तो अभी ना मुझे इन सबको खाली कर देना है स्पॉन पॉइंट को छोड़ के। तो चलिए फटाफट इन सबको खाली कर देता हूँ और वहाँ पे मुझे स्लैब लगा देना है, तो वो सारा का सारा काम करते हैं।
Six and a half hours later.
तो गाइस आप देख सकते हो मैंने ना कम से कम है ना आठ दस है ना स्पॉन पॉइंट को है ना मतलब लोकेट कर लिया है। तो अभी ना इसको मारते देख सकते हो एक जगह पे कितने सारे स्पॉन होते हैं। तो अभी है ना मुझे कुछ नहीं करना है। देख सकते हो मुझे एक WITHER SKELETON का हेड भी मिल चुका है, मतलब चार हेड मुझे आज के वीडियो में मिल गया बहुत ईजिली। तो अभी ना एक काम करता हूँ, इसको कलेक्ट करता हूँ। और कलेक्ट क्यों नहीं हो रहा है भाई, एक मिनट कलेक्ट हो गया, एक मिनट नहीं हुआ अभी तक, तो कलेक्ट हो जा भाई, इतना टाइम वेस्ट मत कर। तो हो गया फाइनली कलेक्ट। और यहाँ पे जितने भी है सबको मारूंगा ना तो मुझे भर भर के मिलेंगे। तो मुझे कहीं पे भी ओके यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे कोई मतलब अजीब अजीब चीज़ है, मुझे सिर्फ इनको मारना है। और इसने ड्रॉप किया, पहले देख लेना है। अभी ना मुझे इन सबको हटा के स्लैब लगाना है, सिर्फ ये जगह को छोड़ना है। देख सकते हो यहाँ पे चार चार आपको स्वॉर्ड दिख रहा होगा, चार पाँच तो यहाँ पे देखते हैं टोटल कितने, एक गया, दो गया, तीन गया, चार गया, पाँच गया। ओके भाई आप देख सकते हो एक साथ पाँच पाँच यहाँ पे स्पॉन हुए। देखते हैं किसी ने हेड दिया या नहीं दिया। पाँच में से कोई एक तो हेड देना चाहिए था, एक बार चेक कर लेते क्या फ़र्क पड़ता है। तो I guess शायद से नहीं दिया है। तो अभी ना मैं आपको दूसरे पॉइंट दिखाता हूँ। तो मैंने ना ये साइड भी बहुत सारे पॉइंट को मतलब फाइंड किए है। तो यहाँ पे कोई ये साइड तो मुझे कोई पॉइंट नहीं दिख रहा है मेरे ख्याल से। ओके मुझे एक पॉइंट दिखा वहाँ पे, मतलब मुझे उसको फटाफट से ना कलेक्ट करना पड़ेगा, वरना है ना बाद में अगर भूल जाऊँगा तो गड़बड़ होगा। तो यहाँ पे मॉब स्पॉन हो रहे हैं, मतलब ये हमारा एक स्पॉन पॉइंट है बहुत सही। तो अभी ना मुझे इसको भी कवर कर लेना हर एक डायरेक्शन से। ओके यहाँ पे स्पॉन नहीं हुआ है, यहाँ पे कहीं पे स्पॉन हुआ होगा और यहाँ पे चल के आ गया होगा। चलो कोई बात नहीं, उसको मुझे कवर करना है। तो यहाँ पे दो पॉइंट है और मैंने और जगह पे पॉइंट कलेक्ट किए, वो एक्चुअली स्पॉन पॉइंट कहना था, मैं पॉइंट कह रहा हूँ तो आप कंफ्यूज मत होना। देख सकते हो ये भी स्पॉन पॉइंट है। अभी मैं इतना पास हूँ ना चौबीस ब्लॉक के अंदर, तो यहाँ पे स्पॉन नहीं हो रहे होंगे। चलो कोई बात नहीं, मैं आपको और भी दिखाता हूँ। और भी मैंने दूसरे दूसरे जगह पे फाइंड करके रखा है। देख सकते हो मैंने यहाँ पे भी फाइंड करके रखा, आप देख सकते हो यहाँ पे स्पॉन हुए मॉब। तो देख सकते हो यहाँ पे कितने हैं, एक मिनट मैं इनको मारता हूँ सबसे पहले। तो तीन तीन चार चार थे, बहुत सही। तो अभी ना इसको मारता हूँ, देख सकते हो मुझे एक और हेड मिल चुका है इतनी इजीली, मैं अभी आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ कहीं पे हेड था, दो हो गए हो गए मेरे पास, देख सकते हो दो हो गए और तीन मेरे है ना एंडर चेस्ट में पड़े, मतलब पांच तो मुझे ऐसे ही मिल चुके हैं इतने इजीली मेरे को मिले। ये फार्म बहुत ही मस्त है, आप ये बना सकते हो, थोड़ा सा मेहनत रख सकते हैं मुझे पता है, बट बहुत ही मस्त है। तो अभी ना वापस चल के वहाँ पे मारता हूँ और पहले ना ये कंप्लीट कर देता हूँ, जितने भी बेकार के ग्लास है उसको तोड़ के स्लैब लगा देता हूँ।
A few moments Later.
तो गाइस अभी ना हमारा फार्म एकदम रेडी हो चुका है। मैंने कम से कम 9-10 है ना स्पॉन पॉइंट को ले लिया, जैसे कि मैंने आपको बताया। यहाँ पे अभी तो कोई स्केलेटन WITHER SKELETON स्पॉन नहीं हुआ है, लेकिन ये हमारे नॉर्मल चीज़ें स्पॉन हुए। एक मिनट, ये ऊपर निकल जाते हैं ना तो मुझे एक चीज़ करना पड़ेगा। तो पहले इसको मारते और इसके ऊपर वाले जगह पे ना मुझे यहाँ पे ना एक स्लैब लगाना पड़ेगा ताकि ये निकल ना पाए। अभी तक WITHER SKELETON तो स्पॉन नहीं हुआ है, बट बहुत जल्दी स्पॉन हो जाएगा, कोई बात नहीं। तो पहले इसको मैं मार देता हूँ, देख सकते हो ये बाहर नहीं निकल पाएंगे इस तरीके से। तो यहाँ से हमको बहुत सारे वेदर, एक मिनट यहाँ पे कोई नमूना दिख रहा है, आजा भाई। ओके, इसको मैं बाद में देख लूँगा, पहले ना मैं चलता हूँ और अपने फार्म पे दिखाता हूँ आपको। तो बहुत बड़ा मैंने बनाया, इतने सारे पॉइंट ले लिए कि भाई भर भर के हमको मिलेगा। और यहाँ पे ना हमको वो भी स्पॉन हो सकते हो, वो जो मैग्मा क्यूब है ना वो भी, तो उसको इग्नोर करो तो ज़्यादा सही लगेगा। तो अभी ना फटाफट मैं इसको मारता हूँ, देख सकते हो कितने आ रहे हैं। तो तीनों को तीनों को मार दिया और यहाँ से ना देखते हैं हमको कितना मिले। ओके, पहले यहाँ से निकलते हैं, यहाँ पे तो कुछ ज़्यादा ही मैग्मा क्यूब हो गए, तो इसको बाद में देख लेंगे। यहाँ से निकलते हैं और यहाँ पे भी स्पॉन हुए, तो यहाँ पे भी एक है और इसने मुझे देख सकते हो एक WITHER SKELETON का स्कल दे दिया है। तो अभी ना मैं दूसरों को देखता हूँ, तो यहाँ पे और भी स्पॉन हुए, तो यहाँ पे अभी तो कोई स्पॉन नहीं हुआ है, लेकिन है ना वहाँ आगे देखता हूँ, यहाँ पे कम से कम 5-6 ये वाले लाइन में बहुत सारे स्पॉन पॉइंट है भाई, क्या ही बता सकते हैं। तो आप देख सकते हो मेरे पास यहाँ पे 3 WITHER SKELETON का स्कल है। मैं आपको टोटल दिखाता हूँ, टोटल मेरे को कितना मिले ये फार्म से। जब तक मैं ये फार्म को कंप्लीट कर रहा था तो मुझे भाई कुछ ज़्यादा ही मिल गए। देख सकते हो यहाँ पे 6 है मेरे पास। तो गाइस आप लोग देख सकते हो मुझे ये वाले फार्म से ना 8 WITHER SKELETON का स्कल मिल चुका है इतने इजीली भाई, क्या ही बताऊँ। ये फार्म तो एकदम मस्त है। तो अगर आपको ये फार्म बनाना है तो सिंपली ऐसा ही करना है और बन जाएगा। और यहाँ पे नेदर के अंदर बहुत ज़्यादा ग्लिच होता है भाई, क्या ही करूँ। तो अभी ना इन सबको कलेक्ट कर देता हूँ, मुझे ज़्यादा कुछ नहीं करना है, ढूंढना भी नहीं है, बस थोड़ा थोड़ा दूर जाना है और वापस आना है, देखना है कि यहाँ पे स्पॉन हो चुके हो गए, बस मुझे इनको मारना है और कलेक्ट करना है। लूटिंग 3 का तो स्वॉर्ड मेरे पास पहले ही है। तो चलिए गाइस आप लोग मुझे कमेंट में बताना कि आपको ये फार्म कैसा लगा, मुझे तो काफ़ी खतरनाक लगा। और ये नमूना कहाँ से स्पॉन हो चुका है, जहाँ तक मुझे लगता है ये है ना यहाँ पे कहीं पे देख सकते हो, वहाँ पे के हुए जगह पे स्पॉन हुआ है, क्योंकि ऐसे तो स्पॉन नहीं हो सकता। ओके निकल ले भाई। ओके ये मुझे मारते ही जा रहा है और इसने देख सकते हो WITHER SKELETON का स्कल मुझे इसने भी ड्रॉप कर दिया। मतलब टोटल 9 मेरे पास हो चुके हैं इतने ईजिली भाई। ये वाला फार्म तो काफ़ी खतरनाक है। तो क्या फेंकूँ, ये फेंक के कलेक्ट कर लेता हूँ। और यहाँ पे कोई आ रहा है तो ये सब यहाँ पे कहाँ पे आ रहे हैं पता नहीं, ये कहीं गुफा गुफा में स्पॉन हो रहे होंगे। मुझे गुफा को भी बंद करना पड़ेगा वरना मुझे परेशानी होगी। चलो कोई बात नहीं, ये सब तो मैं बाद में देख लूँगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना और चैनल पर ना तो सब्सक्राइब भी कर देना। चलिए मिलते हैं एक नए माइनक्राफ्ट के एपिसोड में, तब तक के लिए बाय बाय।